वे ओडीसा के एक अंदमान में एक जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कहा कि भारत ने मन बना लिया है कि एंडिये लोग सभा में 400 के पार जाएगी कॉंग्रेस के लोगों को ध्यान रखना चाहिए कि देश ने अप्टै कर लिया है कि 4 जून को हम जीतेंगे विपक्ष के लिए जरूरी सीटे नहीं मिलने पर वे 50 सीटों से लिचे सीमित हो जाएंगे प्रधान मंत्री मोधी ने आगे कहा कि ओडिसा में पहली बार डबल इंजिन की सरकार बन लिगी हिंदुस्तान ने मन बना लिया है कि इस बार एंडिये चार सो पार करने वाला है भाजपा अपने सारे तोड़ करके चादा से चादा सांसत के साथ आने वाली है और कॉंग्रेस वाले ये भी लगले कि इस चुनाव में कॉंग्रेस को लोग सभा की कुल संख्या के 10 परसंट चाहिए मानने विपश्मंडे के लिए कॉंग्रेस वाले ज़रा कान खोल करके सुन लिजिए ये देश ने तै किया है ये चार जुन को आप देखेंगे के कॉंग्रेस इस देश में मान्य विपश्मी नहीं बन पाएगा वो पचास से नीचे सिमटने वाले हैं